अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Ks birds update. अच्छा, आज की वीडियो जो है वो raw parrot यानी अलेक्जेंड्राइन पेयर्स के हवाले से है। कुछ information मैं आपको दूंगी कि अलेक्जेंड्राइन का पेयर breed kyu nhi karaha है, क्या वजह है। इसके साथ ही जो है कुछ breeding tips भी मैं आपको बताऊंगी जो आपके बहुत काम आएंगी breeding season में, ठीक है। तो कंप्लीट वीडियो आप लोग देखिएगा। कोशिश करती हूँ मैं कि पूरी information आपको दे सकूँ ताकि आपके पेयर्स भी अच्छे से अच्छी breed कर सकें और बेहतर जो है वो breeding tips मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो चलिए आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो वीडियो का स्टार्ट यहाँ से करते हैं, यानी कि टिप्स जो है मैं आ, वीडियो के साथ साथ आगे आपको बताती रहूँगी, ठीक है। अच्छा, ऐसा भी होता है कि अगर हमने अलेक्जेंड्राइन का पेयर breed के लिए लगाया हुआ है तो आ, ये दोनों ही मेल होते हैं, ठीक है। ऐसा मुमकिन है, ऐसा होता है, यानी एक जो है आपने बड़े एज का ले लिया जिसका पूरा कंठा आया हुआ है, यानी कि आप ये देख सकते हैं कि इसकी गर्दन पे, यानी अलेक्जेंड्राइन का ये जो मेल आपको दिख रहा है, इसकी गर्दन पे जो है रेड कलर की कंठी आई हुई है। इससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि मेल जो है वो अडल्ट हो चुका है, इसकी एज जो है वो breed के लिए है, ठीक है। अच्छा, दूसरी जो हमने साथ में डाली हुई होती है वो हम उसको फ़ीमेल समझ रहे होते हैं, मगर ऐसा होता है कि वो मेल होता है, यानी कि फ़ूड एक्सचेंज भी करते हैं। अगर इन दोनों में मेल में आपस में अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है तो दोनों आपस में फ़ूड भी एक्सचेंज करते हैं, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि मेल और फीमेल ही फ़ूड एक्सचेंज करते हैं। तो इस वजह से आप लोग देख कर लें, यानी कि अच्छी एज की फ़ीमेल लें ताकि कंफर्म हो कि वो breed के लिए तैयार है। अच्छा, breed के लिए तैयार है ये कैसे पता चलेगा, यानी कि देखिए फी, फ़ीमेल की जो है आंखों, अभी मैं आगे आपको दिखाऊंगी एक फ़ीमेल, ठीक है। आंखों के आगे जो है यानी कि जो ब्लैक कलर का सर्कल होता है उसकी आंखों के चारों तरफ जो है वो दायरा सा बन जाता है, यानी येलो कलर और ऑरेंज कलर का मिक्स कलर कुछ ऐसा होता है, तो वो दायरा आपको अलग ही नज़र आएगा। तो उससे हमें कंफर्म हो जाता है कि फ़ीमेल जो है वो अडल्ट हो चुकी है, यानी ब्रीडर फ़ीमेल है और अच्छी एज की फ़ीमेल है, ठीक है। ऐसा ना हो कि आपने दोनों ही मेल डाले हुए हों और आपको जो है आप उसको मेल और फीमेल समझ रहे हो, तो इस वजह से इस चीज़ का ख्याल करें। अच्छा, इसके अलावा जो है breed के लिए, यानी कि अगर आप मेल ख़रीद रहे हैं breed के लिए, ठीक है, तो उसके लिए आपको एक बात का और ख़्याल रखना है कि उसके जो पाँवों के नाखून होते हैं वो आपने देखने हैं कि नाखून जो है वो कहीं से ख़राब ना हो, यानी कि टूटा हुआ ना हो, उंगली में कोई फॉल्ट ना हो। उससे ये होता है कि स्पेशली मेल का, ठीक है, क्योंकि मेल जो है फिर वो सही से क्रॉस नहीं कर सकता, तो breed जो है वो नहीं कर पाता है या आ, फिर एग्स जो है वो अनफर्टाइल आते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का आपने ख्याल करना है। अच्छा, इसके अलावा जब आप ख़रीद रहे हो मेल को तो आपने ये भी देखना है कि मेल के पाँव में कोई ऐसा फॉल्ट ना हो, यानी कि पाँव जो है वो टेढ़े नहीं हो, ठीक है। ये आपने लाजमी ये चीज़ देखनी है, क्योंकि फिर आ, फिर जैसे जैसे उसकी एज बढ़ती है, यानी अगर आप छोटी एज का भी ख़रीद रहे हैं तो जैसे जैसे उसकी एज बढ़ती है तो पाँव जो है वो मज़ीद टेढ़ा होता जाता है, तो फिर वो breed पे नहीं लगता है, ठीक है। तो ये आपने लाजमी देखना है कि उसके पाँव बिल्कुल सही होने चाहिए, क्योंकि एक पाँव पे वज़न फिर डलता है तो वो दूसरा पाँव जो है फिर उसमें इतनी जान नहीं होती कि वो breed पे लग सके, यानी क्रॉस कर सके, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो है अच्छा, इसके अलावा आप अगर ब्रीड के लिए ख़रीद रहे हैं, टॉकिंग के लिए ख़रीद रहे हैं या अपने शौक़ के लिए आप रखना चाह रहे हैं घर में, तो ये सबके लिए एक information है कि आप जब भी कोई पैरेट ख़रीद रहे हो, रिंग नेक या अलेक्जेंड्राइन, ठीक है, उसमें आप ये देख लें कि उस वो सीप में तो नहीं आया हुआ, ठीक है। सीप में के मतलब क्या वजह, किस वजह से पता चलता है कि हमारा बर्ड जो है सीप में ना आया वो, ठीक है। इसकी चोंच के नीचे यानी जो गर्दन है इसके सामने की तरफ, बिल्कुल सामने ही आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर जो है हड्डी बड़ी हुई ना हो, ठीक है, जहाँ से ये इसके पर जो हैं चोंच के नीचे से आप देख रहे हैं कि थोड़े उभरे हुए हैं, तो इस साइड पे हमें हाथ लगा के चेक करना पड़ता है कि ये सीप में तो नहीं आया हुआ, यानी इसे सोकरा की बीमारी भी कहते हैं। इसमें जो है फिफ्टी परसेंट birds बच जाते हैं, फिफ्टी परसेंट जो है वो एक्सपायर भी हो जाते हैं, ठीक है। तो वो सीड्स वगैरह खाना छोड़ देते हैं, तो इस वजह से कमज़ोर होते रहते हैं और मुख्तलिफ़ बीमारियाँ उनमें आती रहती हैं। प्लकिंग फ़ेदर की भी बीमारी आ जाती है, यानी इस रिलेटेड सोकरा की बीमारी से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स उसमें आ जाती हैं अगर birds को सीप की सोकरा की प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपने लाजमी देख के लेना है, ज़रूरी नहीं है कि आप ब्रीड के लिए ले रहे हैं तो ही आप देखेंगे, ये चीज़ आपने लाजमी देखनी है, क्योंकि बहुत सारे आ, ऐसा होता है कि जो सोकरा में सीप में आ रहे होते हैं तो लोग उनको सेल कर देते हैं और न्यू फैंसियर को इतना पता नहीं होता कि ये प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। फिर कुछ टाइम के बाद यानी कि कुछ महीनों के बाद या मुमकिन है कि साल डेढ़ साल बाद भी वो पेयर जो है अचानक से एक्सपायर हो जाता है, तो ये एक बहुत बड़ी वजह होती है। तो ये लाजमी देखें कि उसकी हड्डी जो है बहुत ज़्यादा उभरी हुई, बहुत ज़्यादा निकली हुई ना हो, ठीक है। तो इससे जो है आप देख कर लें। अच्छा, इसके अलावा जो है आ, जो आप फ़ीमेल ले रहे हैं वो बड़ी एज की मैंने इसलिए बोला है क्योंकि बाज़ दफ़ा अलेक्जेंड्राइन में जो है कंठी जो आती है वो ढाई साल की एज में भी नहीं आती है, ठीक है। कुछ पेयर्स ऐसे होते हैं कि जिनकी पौने तीन साल या तीन साल में भी जाके कंठी आती है, आ, ऐसा होता है, ठीक है। ये मेरे सामने का ही जो है आ, ऐसा गुज़रा है तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। कुछ पेयर्स ऐसे गुज़रे हैं कि उनकी कंठी जो है वो ढाई साल की एज में भी नहीं आई है और हम उनको यानी कि फ़ीमेल समझ के पेयरिंग के लिए डाल देते हैं। तो इस चीज़ का आपने बहुत ख्याल करना है, ठीक है, कि फ़ीमेल ज़्यादातर आप कोशिश करें कि किसी जान पहचान वाले से लें जो आपके सामने की हो, किसी रिलेटिव के पास हो आपके, या किसी ब्रीडर सेटअप वगैरह से लें तो वो ज़्यादा बेहतर रहता है, ठीक है। वरना इस तरह का झूठ काफ़ी ज़्यादा बोला जाता है कि ये फ़ीमेल है और मेल दे दिया जाता है जो कि जिसकी कंठी नहीं आ, आई होती या कुछ टाइम होता है, क्योंकि फ़ीमेल के प्राइस जो है वो थोड़े ज़्यादा होते हैं, स्पेशली breeding season में फ़ीमेल के प्राइस जो है वो मेल से ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो इसलिए धोखे से आप लोग बचें और ताकि मैं इसीलिए आपको information देती हूँ ताकि आप लोग जो है धोखे से बच सकें, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो है एक टिप मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि जो न्यू पेयर बना रहे हैं, ठीक है, पेयरिंग बनाने का तरीका तो आप लोगों के साथ शेयर किया गया है किस तरह से पेयरिंग होती है, यानी कि अलग अलग केज में रख के जो है पेयर बनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद ये फ़ाइट छोड़ दी, यानी रिंग नेक या अलेक्जेंड्राइन ने अगर फ़ाइट छोड़ दी है आपस में तो इनको एक केज में डाल दिया जाता है। अब दोनों साथ तो रह रहे हैं मगर फूड एक्सचेंज नहीं कर रहे। अब इसका तरीक़ेकार क्या है, मैंने अपने birds को किस तरीके से पेयर बॉन्ड करे हैं, ये वाला पेयर मैंने किस तरह बॉन्ड किया है, ठीक है, क्योंकि ये स्टार्टिंग में जो है यानी एक स्टिक पे फीमेल होती थी तो दूसरे स्टिक पे मेल होता था।
अब इसको मैंने किस तरह से ऐड किया, क्योंकि मेरा ख़ुद का एक्सपीरियंस है, खाली इस पेयर का नहीं और बहुत सारे पेयर्स का एक्सपीरियंस है, तो मैं इसी तरह से पेयर जो है वो बॉन्ड करती हूँ, ठीक है। अब इन्होंने लड़ाई करना जैसे छोड़ दी है, फ़ाइट करना। अब आप कोई भी चीज़, ये मैं पहले भी टिप जो है आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। अच्छा, कोई भी चीज़ आप लोग दे रहे हो फ्रूट वगैरह, तो इनको सिर्फ एक पीस डालें, एक चीज़ डालें, एप्पल डाल रहे हैं या इसके अलावा कोई और भी फ्रूट्स वगैरह में जैसे कोई भी चीज़ आप डाल रहे हैं, तो आप कोशिश करें कि एक ही बड़ा पीस डाल दें, उससे इनको फूड एक्सचेंज करने की आदत पड़ती है रिंग नेक को और स्पेशली अलेक्जेंड्राइन को, ठीक है। तो मैंने अपना ये वाला पेयर इसी तरीके से सेट किया है। ऐसा नहीं है कि आपने अभी डाला और कल ही पेयर बॉन्ड हो जाएगा, तो आप लोग इसी तरह से दें तो हफ्ता दस दिन में जो है इंशाल्लाह पेयर बॉन्डिंग की तरफ आ जाएगा। जब पेयर बॉन्ड हो जाएगा, साथ फूड एक्सचेंज करना शुरू करेंगे तो वो बहुत ही जल्द ब्रीड भी कर देंगे, ठीक है। अच्छा, मज़ीद कुछ टिप्स मैं और आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, ठीक है। कि आप देख सकते हैं कि बॉक्स के बिल्कुल सामने मैंने स्टिक लगाई हुई है, ठीक है। काफ़ी मोटी और बड़ी स्टिक है ये कि पेयर जो है आराम से इसमें बैठ सकता है। तो आपने जो है बॉक्स के एक साइड पे, यानी कि बॉक्स के करीब ही आपने कुछ टाइम के फासले से कुछ, ठीक है, तो आपने एक स्टिक लगानी है। अभी मैं पूरी इसको आपको लोकेशन दिखाऊँगी अपने केज की कि किस तरह लगाई हुई है। तो एक स्टिक जो है हमने थोड़ी ऊपर लगाई हुई है, दूसरी स्टिक थोड़ी नीचे लगाई हुई है, ठीक है। ऊपर जो स्टिक लगाई है वो बॉक्स के बिल्कुल सामने है ताकि पेयर को कोई प्रॉब्लम ना हो, फीमेल को कोई प्रॉब्लम ना हो, स्पेशली जब वो एग देने वाली हो, स्पेशली उस टाइम पे कोई प्रॉब्लम ना हो, आराम से वो बॉक्स में आ जा सके, ठीक है। तो एक तरीका जो है स्टिक लगाने का ये होता है, स्टिक सही ना लगने की वजह से भी ब्रीड आपके पास सही नहीं आती है, ठीक है। तो मैं अपने बहुत सारी वीडियोस में दिखाती हूँ कि स्टिक किस तरह से लगाएँ, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। एक स्टिक हमने इस तरह लगाई हुई है जो कि बॉक्स के करीब है और एक स्टिक थोड़ी यानी कि दूसरी स्टिक से नीचे करके लगाई हुई है, ठीक है, ताकि पेयर को जो है वो ब्रीड करने में, क्रॉस करने में आसानी हो, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा फासले से लगाई हुई है। तो इसी तरीके से आप अपने केज की सेटिंग करें तो आपका पेयर जो है बहुत जल्दी इंशाल्लाह ब्रीड कर देगा। अच्छा, इसके अलावा जो है केज साइज़ जो है आप अपने बर्ड्स को प्रॉपर दें, जितना बड़ा केज होगा उतनी ही अच्छी ब्रीड आप ले सकते हैं, ठीक है। छोटे केज में जो है बर्ड्स थोड़ा सा डिस्टर्ब रहता है, ब्रीड सही नहीं कर पाता, या दो दो तीन कलच देने वाले होते हैं वो पेयर ज़्यादातर एक ही कलच देते हैं, ठीक है। तो ये रीज़न होता है कि ब्रीड सही ना आने की वजह से। तो इन चीज़ों का आप ख्याल करें कि आपके केज का साइज़ बहुत अच्छा होना चाहिए, ये नहीं कि मेरे केज जो है ये वाला ये दो बाई दो बाई तीन का है, ठीक है। ये मैंने बना बनाया नहीं लिया, ये मैंने अपने सेटअप के हिसाब से, जगह की एडजस्टमेंट के हिसाब से मैंने बनाया था, ठीक है। तो कम अज़ कम छोटा साइज़ अलेक्जेंड्राइन का दो बाई दो बाई तीन का होना चाहिए, जिसमें भी आप अच्छी ब्रीड ले सकते हैं, ठीक है। तो ये इस चीज़ का आपने ख्याल करना है। स्टिक का मैंने बता दिया, स्टिक का आपको किस तरीके से लगानी है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा पेयर को बिल्कुल भी डिस्टर्ब आपने नहीं करना है। जितना ज़्यादा आप डिस्टर्ब करेंगे पेयर जो है, क्योंकि वाइल्ड पेयर हम ज़्यादा ब्रीड पे वाइल्ड पेयर लगाते हैं, ठीक है। हैंड टेम जो है मेरे पास कोई भी नहीं है, यानी जो ब्रीड पे मैंने लगाए हुए हैं वो सारे वाइल्ड हैं। हाँ, टॉकिंग मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह सारे तकरीबन सारे पेयर जो है मेरे पास टॉकिंग है, मगर मेरी कोशिश होती है कि मैं हैंड टेम ना लूँ ब्रीड के लिए।
अच्छा, फ़ीमेल हैंड टेम होती है तो इतना इशू नहीं होता, मगर अगर मेल हैंड टेम होता है तो थोड़ा सा इशू होता है ब्रीड करने में, ठीक है। और दूसरी बात ये कि पेयर ज़्यादातर आपस में, यानी मेल जो है वो फिर फ़ीमेल में इंटरेस्ट नहीं लेता है, तो इस वजह से अगर हैंड टेम ना हो तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। आप बिल्कुल वाइल्ड पेयर लें तो वो बहुत अच्छी ब्रीड करेगा। अच्छा, इसको जो है सेपरेशन ज़रूर देनी है, जितना ज़्यादा पेयर डिस्टर्ब होगा उतने कम चांस हो जाते हैं ब्रीड आने के, और फर्स्ट से सेकंड कलश आने के भी बहुत कम चांसेस हो जाते हैं। इस वजह से पेयर को बिल्कुल सेपरेट दें, सेपरेशन दें, स्पेशली breeding season में। breeding season गुजरने के बाद हम मेल जो है वो अलग कर देते हैं, फीमेल जो है हम अलग कर देते हैं, ठीक है। यानी एक केज में आप फीमेल्स को छोड़ दें, एक केज में आप मेल को छोड़ दें। जब breeding season आने वाला हो तो जो पेयर जिसके साथ बॉन्ड हो रहा हो, जिसके साथ सेट हो रहा हो, उसको आप पेयरिंग कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो है वीडियो का मैं लास्ट कर रही हूँ। जाते जाते एक बात और मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी कि फार्मूले आप अपने पेयर्स को उतने ही दें जितने देने चाहिए, यानी वीक में सिर्फ टू डेज़ आप दे सकते हैं, दो दिन दे सकते हैं। बहुत ज़्यादा फार्मूले हमारे बर्ड्स को नुकसान पहुँचा सकते हैं, इनकी प्लकिंग स्टार्ट हो जाती है, मोल्डिंग स्टार्ट हो जाती है, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा फार्मूले, यानी कि अगर मैंने दो दफ़ा बताया तो आप ये ना सोचें कि मैं तीन से चार दिन दे देता हूँ तो वो ब्रीड जो है वो बहुत जल्दी आ जाएगी, ऐसा नहीं होगा, बल्कि आपका जो है नुकसान हो सकता है। पेयर्स जो है वो मोल्डिंग पे आ सकते हैं, फ़ेदर स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, प्लकिंग फ़ेदर इनकी स्टार्ट हो सकती है। तो इस वजह से सिर्फ हफ्ते में दो दफ़ा ही अपने बर्ड्स को फार्मूले आप दे सकते हैं, जैसे कि मैंने वीडियो में बताया है, ठीक है। तो फार्मूला देने में कोई हर्ज नहीं है, बिल्कुल आप दें, मगर जिसका जो तरीका है उस हिसाब से दें। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी। Thanks for watching my video.